Before starting this video guys, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैं इसे कितना जल्दी में बना पा रहा हूँ और अगर आप इस वीडियो को देखते हो, सीखते हो मेरे साथ और बनाते हो तो आप इतना जल्दी में बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मैंने सिर्फ यूज़ किया कंपास और इसी की मदद से मैं आपको दिखाऊंगा और बनाकर सिखाऊंगा कि किस तरह से आप बड़े आसानी से Human Heart बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। इस वीडियो का टारगेट है दोस्तों टेन थाउजेंड लाइक, तो कोशिश करना कि जल्दी से जल्दी इसे टेन थाउजेंड लाइक तक पहुंचा देना। साथ साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप क्लास टेन के ऐसा ही ढेर सारे वीडियोस देखना चाहते हो तो चेकआउट करो डिस्क्रिप्शन, वहां पे मैंने ऑलरेडी लिंक दिया हुआ है। Let's do it. Hello everyone, कैसे हो आप सब? I hope दोस्तों कि आप अच्छे होंगे और सब कुछ बढ़िया कर पा रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा ईजी टेक्निक मैं आपको देने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग Human Heart बना सकते हैं और साथ साथ में दोस्तों हम मैं आपको यहाँ पे जो टेक्निक बताने वाला हूँ वो आपको रियली में हेल्प करेगा बहुत ही कम समय में बनाने में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आपको एक वीडियो दिया हुआ था, उसमें आपने इतना सारा प्यार दिया और लाइक और शेयर किया, thanks a lot for that. इस वीडियो को भी उतना ही प्यार देना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ अगर आपको अच्छा लगता है तो। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। So let's begin this video. Alright my dear friends, सबसे पहले दोस्तों हम लोग अपने स्केल को यहाँ पे रखकर जीरो सेंटीमीटर और सेवन सेंटीमीटर पे एक मार्क करेंगे। इस तरह से मार्क करने के बाद दोस्तों अब हम लोग दोनों पॉइंट में अपने कंपास को रखेंगे और इसी पॉइंट को यूज़ करते हुए हम लोग ड्रॉ करेंगे हार्ट को। जी हाँ दोस्तों, आपको इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेना। उसके बाद अब आपको दूसरे पॉइंट में इसी तरह से रखना और सेम दूसरे साइड भी इसी तरह से बना लेना। इसे बनाने के बाद दोस्तों अब हम लोग नीचे की ओर से इसे मिलाएंगे और इसे इस तरह से बनाकर दिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने इतना तक सीख लिया। अब दोस्तों हम लोग अपने कंपास को थोड़ा सा छोटा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसे डिक्रीज़ करेंगे। डिक्रीज़ करते हुए हम लोग फिर से वही पॉइंट में रखेंगे और सेम इसी तरह से यहाँ पे आर्क की तरह एक बना लेंगे। इसे बनाने के बाद दोस्तों आप अगेन हम लोग अपने कंपास को दूसरे पॉइंट में रखेंगे और इसी तरह से और एक बना लेंगे। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए हम लोग यहाँ पे ऊपर की ओर दोनों तरफ से लाइन ड्रॉ करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको दोनों तरफ से इसे इसी तरह से बढ़ाना और इसे इस तरह से दोनों तरफ से बनाकर दिखाना है। तो अब दोस्तों आप इतना कंप्लीट कर लो, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगा। और अगर आपने अभी तक मेरे को step by step follow नहीं किया तो जल्दी से पेपर और पेंसिल लो, मेरे साथ इसे स्टार्ट करो। As you know, practice makes a man perfect. जी हाँ दोस्तों, आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा तब आप इसे बना सकते हो, वो भी आसानी से। तो जल्दी से जल्दी अभी के अभी पेंसिल और पेपर लो और मेरे साथ इसे स्टार्ट करो। इसके बाद अगेन दोस्तों हम लोग अपने कंपास को यहाँ पे रखेंगे और इस तरह से दो आर्क ड्रॉ कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पे दो आर्क बनाना होगा ताकि हम लोग एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे बना सकें। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग अपने कंपास को फिर से इंक्रीज करेंगे वहीं पे रखकर और सेम दोस्तों यहाँ पे दो लाइंस ड्रॉ करके यहाँ पे इसे बना लेंगे। जहाँ तक दोस्तों आप देख पा रहे हो ये कितना ईजी है, राइट। तो इसी तरह से दोस्तों मैंने आपके लिए ढेर सारे वीडियोस बनाकर अपने चैनल में और फेसबुक पेज में अपलोड कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आप सर्च करके देख सकते हो, उससे आपको पता चलेगा कि कौन-कौन सा वीडियो मैंने बनाया और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो मैंने नहीं बनाया तो उसका आप कमेंट कर सकते हो। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे छोटा सा फोल्ड करेंगे इस तरह से और उसके बाद यहाँ पे इसे ले जाते हुए इतना दूर तक छोड़ देंगे। सेम दोस्तों अब हम लोगों को और एक लाइन ड्रॉ कर लेना है यहाँ पे ताकि हम लोग इसे कंप्लीट कर सकें। इसी तरह से दोस्तों सेम आपको दूसरे साइड भी बनाना है जहाँ पे हम लोगों ने पॉइंट का यूज़ किया हुआ था। तो यहाँ से आपको इसे स्टार्ट करना है इस तरह से, उसके बाद इसे ऊपर की ओर लेते जाना है, उसके बाद आपको इतना दूर तक बनाते हुए इसे छोड़ देना। अब दोस्तों आपको इस पॉइंट को यूज़ करना है, सिंपली आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है इस तरह से, आपको इसे फोल्ड करते हुए ऊपर की ओर इस तरह से बना लेना है। सेम दोस्तों और एक लाइन यहाँ से ड्रॉ करना है, तो हम लोग इस तरह से यहाँ पे इसे बना लेंगे। और इसे बनाने के बाद दोस्तों हम लोग दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से ड्रॉ करेंगे जो यहाँ से बनेगा दूसरे पॉइंट से। ओके, तो इस तरह से बनाकर दोस्तों हम लोग इसे फिनिश कर लेंगे और यहाँ पे राइट आर्ट्रियम और लेफ्ट आर्ट्रियम को बनाएंगे, जिसे बायां और दायां आलिंद बोला जाता है। ओके, तो इसे भी कंप्लीट करेंगे दोस्तों। तो चलिए इसे हम लोग फिनिश करते हैं। सेम हम लोगों को यहाँ पे इसी तरह से और एक लाइन ड्रॉ कर लेना। अब दूसरा वाला यहाँ पे छोटा सा इसे कम करते हुए छोटा बनाना। ओके, तो आप देख सकते हो हम लोग इसे कंप्लीट कर रहे हैं। अब ये कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, तो अब हम लोग इसे फिनिश कर देंगे। एंड then after यहाँ पे right atrium, left atrium, pulmonary veins, pulmonary arteries and vena cava from upper body and aorta को बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अरोटा को बनाने के लिए सिंपली हम लोग एक लाइन इस तरह से ड्रॉ करेंगे, उसके बाद और एक लाइन इसी के सीध में हम लोग यहाँ पे बनाते हुए इसे इस तरह से बना लेंगे। इसे बनाने के बाद दोस्तों और एक लाइन आपको यहाँ से बनाना है, तो आपको सेम इसी तरह से बनाते हुए दोस्तों इसे नीचे की ओर लाना और यहाँ पे मिलाना है। अब दोस्तों और एक लाइन बनाकर इसे अरोटा को फिनिश कर देना। ओके, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे vena cava from upper body की ओर। तो उसके लिए सिंपली हम लोगों को दोस्तों यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करना, इसे इतना दूर तक लाते हुए यहाँ पे आपको मिलाना, ध्यान रखिएगा। ओके, और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम लोग इसी तरह से सेम। ये बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, आप कर सकते हो, you can do it man. तो इस तरह से हम लोग इसे बना लेंगे। अब हम लोग यहाँ पे दोस्तों एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इसे नीचे की ओर लाएंगे और इस तरह से, जिस तरह से ये आपको दिख रहा है, इसी तरह से फोल्ड करके बनाएंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों ये इस तरह से बनेगा। और एक लाइन यहाँ पे बनाना है और vena cava from upper body को फिनिश करके आगे बढ़ जाना है। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे बनाएंगे पल्मोनरी आर्टरीज। इसे बनाने के लिए दोस्तों फिर से हम लोग अपने कंपास को यहाँ पे यूज़ करेंगे, थोड़ा सा इसे इंक्रीज करेंगे क्योंकि हम लोगों ने इसे गलती से छोटा बना लिया था, राइट। तो आपको इसे ध्यान में रखना है, मैंने यहाँ पे मिस्टेक कर दिया, सॉरी फॉर that, आप इसे करेक्ट कर लो। इसके बाद दोस्तों हम लोग इसे इस तरह से नीचे की ओर बढ़ाएंगे और इतना दूर तक लेते जाएंगे और इसे इतना दूर तक बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे।
तो दोस्तों आपको भी सेम इसी तरह से बना लेना है इसे, और इसके बाद हम लोग फिनिश करेंगे पल्मोनरी आर्टरीज को। इसे बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग एक लेबलिंग गेम खेलेंगे जहाँ पे मैं आपसे नाम पूछूंगा और आपको बताना है, क्योंकि इससे क्या होगा, आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा, आपने ऑलरेडी डायग्राम भी सीख लिया और आपका रिवीजन भी हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं चाहता हूँ कि अच्छे अच्छे मार्क्स आए, इसीलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखना और अच्छे से सीखना, और मुझे पूरा भरोसा कि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फाइनली दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरीज, जिसे फुफ्फुस धमनियाँ बोला जाता है, उसे कंप्लीट कर लिया। तो यहाँ पे हम लोग दोनों तरफ इसे बनाकर फिनिश कर लेंगे। ओके, इसके बाद हम लोग यहाँ पे दोस्तों फुफ्फुस सिराएँ, जिसे पल्मोनरी वेंस बोला जाता है, उसे कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा नीचे की ओर, इस तरह से इसे बनाकर आपको सेम और एक लाइन बनाकर इसे कंप्लीट कर लेना। कंप्लीट करने के बाद दोस्तों इसके बीच में हम लोगों को इसे डिवाइड करना और इसे फिनिश कर लेना। तो ये हमारा फुफ्फुस सिराएँ भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल में काम करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो आपको लाइंस दिखता है, थ्री लाइंस, उसे हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो सिंपली दोस्तों इस तरह से हम लोग उसे ड्रॉ करेंगे और नीचे की ओर बनाते हुए कम से कम तीन बना लेंगे। ओके, दूसरे साइड भी सेम आपको तीन बनाना है और इसी तरह से दोनों को कंप्लीट कर लेना। यहाँ पे दोस्तों बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि कौन सा राइट है कौन सा लेफ्ट है। तो मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा हिंट देने वाला हूँ और यहाँ पे आपको समझाने वाला हूँ कि कैसे आप इसे वेरीफाई कर सकते हो कि ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसे शेयर करता हूँ। सिंपली दोस्तों आप देख सकते हो एक इमेज यहाँ पे है जो मेरा ही इमेज है, तो आप देख सकते हो आप भी इसी तरह से खड़े हो। ओके, तो जो हाथ आपका राइट साइड है वही साइड डायग्राम का राइट साइड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको उसी से रिलेट करना है। ठीक इसी तरह से दोस्तों आपको अपने आप को यहाँ पे ऑब्जर्व करना, अपने पीठ को डायग्राम के आगे रख कर। ओके, और उसके बाद आपको देखना है कि मेरा कौन सा राइट मतलब दायां हाथ है और कौन सा बायां हाथ है। उसी तरह से आपको दायां आलिंद और बायां आलिंद को भी कंप्लीट कर लेना है। ओके, इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे करेंगे एरोज को ड्रॉ, जो रिप्रेजेंट करता है ब्लड सर्कुलेशन को। तो इसे भी हम लोग इसी तरह से बना लेंगे और आगे इसे कंप्लीट करते हुए बढ़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको इसी तरह से और एक बार एरोज को बना लेना। तो वहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे दोस्तों डायरेक्ट यहाँ से। ओके, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस तरह से नीचे की ओर लाएंगे और दिखाएंगे कि ये किस तरह से सर्कुलेट होकर कहाँ को जाता है। अगर आपको मालूम नहीं है कि यह कहाँ की ओर जाता तो मैं आपको बताता हूँ, ये एओर्टा की ओर जाता है, जिसे महाधमनी हिंदी में बोला जाता। तो अब हम लोगों ने इस डायग्राम को कंप्लीट कर लिया। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसे लेबल करते हैं। इससे पहले हम लोगों को एरोस ड्रॉ करना पड़ेगा। तो let me know first one name. इसके बाद जल्दी से बताओ पहला नाम क्या होगा। So this one is aorta, जिसे महाधमनी हिंदी में बोला जाता है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसके बाद दोस्तों दूसरा क्या होगा, so this one is pulmonary arteries, जिसे फुफ्फुस धमनियाँ बोला जाता है। इसके बाद दोस्तों इसके नीचे क्या होगा, so this one is pulmonary veins.
जिसे फुफ्फुस सिराएं बोला जाता है। इसके बाद दोस्तों इसके नीचे so this one is left atrium, बायां आलिंद। इसके बाद दोस्तों जस्ट इसके नीचे so this one is left ventricle. Let me know what next. So this one is septum, जिसे विभाजिका हिंदी में बोला जाता है। इसके बाद दोस्तों इसके ऊपर क्या होगा जल्दी से बताओ। So this one is right ventricle, जिसे दायां निलय बोला जाता है। इसके बाद इसके ऊपर जल्दी से बताओ। So this one is vena cava from upper body. And then after दोस्तों इसके ऊपर क्या होगा जल्दी से बताओ। So this one is right atrium, जिसे दायां आलिंद बोला जाता है। एंड देन आफ्टर दोस्तों लास्ट वन जल्दी से बताकर इसे फिनिश करो। So this one is vena cava from upper body, जिसे हिंदी में बोला जाता है शरीर के ऊपरी भाग का महाशिरा। So finally we have completed this diagram. अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को टेन थाउजेंड लाइक तक जरूर से जरूर पहुंचा देना। आई होप दोस्तों जो टेक्निक मैंने आपको यहाँ पे दिखाया और सिखाया, इससे आप बड़े आसानी से Human Heart बना सकते हैं। देन जल्दी से जल्दी अब भी क्या अभी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके मुझे नीचे बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आप कौन सा देखना चाहते हो। और साथ साथ में दोस्तों ऐसा ही ढेर सारे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बगल वाले बेल आइकन को जरूर से जरूर क्लिक कर लेना, ताकि आपको ऐसा ही ढेर सारे वीडियोस जल्दी से जल्दी मैं देते रहूं। इन फ्यूचर दोस्तों मैं आपके लिए छोटा-छोटा गिव अवे भी करने वाला हूं, तो अगर आप चाहते हो कि हमारे फैमिली का हिस्सा बनो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन क्लिक कर लो। तो मिलता हूं मैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप देखते रहे हमारे वीडियोस को और सीखते रहे। Good luck, have a great day.